कबजा हो गया था डैकन ओडिसा और साथ इंडिया के पार जो थे 5th और 6th सेंचुरी में ये विश्नु कुंडी के अंडर थे तो ये उनको किनकी मदद से मिले ये इनको मिले थे वकाटक अंपायर की वेज़े से अब देखे वकाटक अंपायर के जो राजा थे हरी सेन उन्हो हमला करके उनके राजा से विश्नु कुंडी को राज दे दिया था ये इनका राज छीनकर इनको दे दिया था बाद में को वा Hammelag की जब विश्नु कंडी का राज आया तो झूर्णे ने बाकी के जो राजा से सलंग्कियान के उनको राक के खुद अपना शासन वहाँ पे क लेकन इंडिया का जो हिस्ट्री है, देखें फिफ्ट और सिक्सेंच्री में बहुत इंपोर्टन रोल निभाया था विश्नु कुंडिस ने, अब देखें जो कुदावरी कलिंगा का इरिया थे वो इंडिपैनेंट हो गए थे, अजाद हो गए थे अब देखे जो कृष्णा को जो सदरन पार्ट है जो साउथ एरिया वाला पार्ट है कृष्णा नदी का वो पल्लब के अंडर आ चुका था अब देखे विश्नु कुंडी का जो शासन था जो राइन था वो खतम होना शुरू हो गया एक तरह से खतम हो गया था किन के आने से चलुक के पुलकेशन टू के आने से आप देखे कि सलंग क्यान के बाद ऐसे विश्नु कुंडी डानेस्ट्री अब विश्नु कुंडी के बाद कोन आते हैं चलुक के पुलकेशन टू यहां कि चलुक के जो थे विश्णु कुंडी के बाद में आये थे आंधा परदेश में तो पुलकेशिन अपॉंटेड हिस ब्रदर कुपजा विश्णु वर्धन एज वाइसरा तो रूल ओवर दा कॉंकर्ड लैंड अब देखें पुलकेशिन जिन्होंने विश्णु कुंडी डैनेस्ट्री वाला एरिया जीत लिया था उन्होंने पुलकेशिन अपने भाई जिनका आम था कुपजा विश्णु वर्धन उनको उस जखा का यनकी विश्णु कुंडी एरिया जो जीतने के बाद पुलकेशन अपने भाई कुपजा विश्णु वर्धन को वो एरिया दे दिया था देखरे करने के लिए यहाँ आप देखें वाइसराय जो है आपने अब जब हम मौडरनिस्ट्री करेंगे अब देखें आप एक वर्ड आता है वाइसराय वाइसराय यह वो वाइसराय नहीं है जो हम मौडरनिस्ट्री में पढ़ेंगे यनकी शाही फैमिली का शाही परिवार का एक आदमी जिसे वाइसराई कहते हैं आप देखें जो पुलकेशन टू ने राज जीता पुलकेशन टू ने कब जा किया विश्णु कुंडी डानेस्टी पे लेकिन उसने खुद वहाँ पे राजा नावन के अपने भाई को उस जग इसने आने लंगोग को अजाद खोशित कर दिया और ने यहां पर इस्टन चलू कर डानेस्टी की शिरुवात की यानग की विश्णुकुंडी डानेस्टी देखें मैंने आपको बताया ना कि सलंकेन के बाद अए इसनु विष्णु कुंडि के बाद क्या थै यहाँ पे इस्टन चलुके जो आ गए थे तो चलुके बाशन कुंडि के बाद आया था अब जानते हैं विष्णुusan विष्णुकुंडी इसका संस्कृत में नाम है विष्णुकुंडा अब देखे जो इसके शासक थे यहनकी आपको बताते हैं कि जो विष्णुकुंडी शासक थे जो राजा थे वो पहले पस्चे में चले गए थे वो किन केंटर काम करते थे वकाटक के अंदर अब देखे वकाटक के वो क्या थे वो आपे फिडियेटरी थे जिसमें राजा हर्ष वर्दन थे जो उनके पिता थे राजा हर्ष वर्दन के जो पिता थे वो गुपता वंच के क्या थे फिडेटरी थे उनके लिए वो टेक्सी कठा करते थे तो इसी तरह जो विश्णु कुंडी थे वो कौन थे वो वकाटक वंच के फिडेटरी थे यहनक ड़ाजय बनाने के लिए अब देखें जब माधवर्मा अब देखें जब माधवर्माיד के जब विषनुकुंडी राजा जो राजय है उसके जो शासक थे, राजा थे माधवर्मा तो देखें कि जब वह पूरी तरह से इंडेपेंड होगे इंडिमेंड का मतलब है कि जब देखें कि वकाटक ने तो पहले उनके हेल्प की थी उनको एक एरिया दिलाने के लिए जब वो एरिया जीत गे उसके बाद ये पूरी तरह से इनके पावर इनके हाथ में आगी वकाटक के तो माधवर्मा के टाइम पे क्या हुआ कि इन्होंने के पूरी तरह से सारे सलंक्यांस वंश को हरा के आंधरा के पूरे ही जगा के उपर कबज़ा कर लिया। इन्होंने अपनी रायधानी के से बनाया, कैपिटल के से बनाया, डेंडलुरू को, डेंडलुरू कहां बढ़ता है, ऐलूरू में, ऐलूरू कहां पे है, वäस्ट विश्नु कुंडी रायन might be fixed between the end of सलंक्यांस and the rise of इस्टन्च लुक्या पावरें 624 अब देगा ऐसा माने जाता है कि जो विश्नु कुंडी थे वो कब आये थे वो आये थे सलंक्यां के बाद सलंक्यां के बाद आये थे end में और इस्टन्च लुक्या के पहले यह कि सलंक्यां के बाद और इस्टन्च लुक्यां से पहले किनका शासन था विश्नु कुंडी का some historians mention विश्नु कुंडी ran from 420 to 624 while some other historians say they ran was from early 5th century to 7th century अब देखे कुछ historian का कहना है यहाँ पे कि उनका जो शासन था जो उनका कारेकाल जो राइन था वो था 420 से 624 तो कुछ का कहना है कि उनका जो time period था वो था 5th century से 7th century के बीच में तो देखे हिस्टोरियन्स के लग-लग यहाँ पे विचार होते हैं लग-लग उनका point of view होता है तो लग-लग इनने 200 साल दिराज किया था तो आप ऐसा यह कर सकते हैं आपको एक्जाम में कभी भी exact date का कॉशन नहीं आएगा क्योंकि देखे हिस्टोरियन्स को भी खुद नहीं पता कि उनका शासन कब से कब तक था इसलिए तो इनके बराजा के बारे में बात करते हैं गोविंद वर्मा वन के बारे में देखें गोविंद वर्मा टूक दा इंपिरियल टाइटल ओं महराजा एंड इस सन मादा वर्मा वन वाज फांडर ओफ दा पावर बेस्ड और ग्रांट फ्रॉम शिरी परवता एंड इंद्रपाल गुर्ता आप देखें यानकी जो गोविंद वर्मा जो थे गोविंद वर्मा वन ठीक है गोविंद वर्मा जो वन थे इनको कौन सा टाइटल था इनको महराजा का टाइटल दिया गया था और जो उनका बेटा था माधा वर्मान वन ठीक है जो माधा वर्मान वन जो उनका बेटा था तो वो असली सत्ता इनकी जो विश्णु कुंडिस को जो पावर है असली सत्ता उसके बाद ही आई थी यहां कि मादवर्मावन जो था एक अच्छा एक शासत था, ठीक है, तो उसके शासन से ही क्या हुआ कि उनको पावर थी, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी, उसके बाद रहते हैं, मादवर्मावन, यह कौन है, गुविंदवर्मावन के बेटे हैं, दराइन ओ मादव वर्मा किरका का मतलब होता है किरका किरका मतलब होता है approximation यह इनको पता नहीं है इनका time period क्या है तो यहां पे c. लगाते हैं सी डॉड मतलब approximation तो देखें इनका जो time period था 425 से 425 इनकी 30 साल था विष्णु कुंडी पावर का यह मतलब है कि इनके time period में इनकी जो पावर थे विष्णु कुंडी की बहुत जादा increase हो गई थी माधावर्मा 2 माधावर्मा जो 2 थे देखिए यह कौन थे यह माधावर्मा 1 के बेटे थे तो अब देखिए ऐसा माने जाता है कि जब पाँचवीश तापदियां की जब 5th century आई तो माधावर्मा 2 थे उनके time period में क्या हुआ जब 5th century का हाफ आया तब जो इनकी पावर थी विष्णु कुंडी की बहुत जादा efficient हो गई थी बहुत जादा बढ़ गई थी दारायन ओफ माधावर्मा वाज गोल्डन ही जिन्दा हिस्ट्री ओफ विष्णु कुंडी आम देखे कौशनी अग्जाम में आ सकता है कि बताईए कि कि विष्णु कुंडी के किस राजा के शासनकाल को या विष्णु कुंडी कि किस राजा के time period को golden time period का जाता है वो है मा देखे इस समय क्या था इस टाइम पे बहुत ज़्यादा हाई पे था विष्णु कुंडी का सामराज्य ए प्रिंस ऑफ देन पावर्फुल डूलिंग फैमिली ओफ देकन दा वकाटक वास गिवन इन मैरिज टू माधा वर्मा सन विक्रमेंद्र वर्मा अब देखे यहां प देखे जो वकाटक के जो राजा थे उनकी एक बेटी थी जो राज कुमारी थी उसकी शादी जो थी वो माधा वर्मा के बेटे विक्रमेंद्र वर्मा के साथ हुई थी आप देखे जब इनकी मैरिज हो जाती है वहाँ पे क्या हुआ कि इनकी मैरिज जब देखे उस राजक मारी के और विक्रमेंद्र वर्मा के साथ मेरिज के बाद देखे उनको काफी बेन्फिट मला इनकी जो power थी वो double हो गई और double होने के बाद किया हुआ कि उसके बाद जो देखिये है जो area था यानकी जो area था East Coast का वो इनके कब्जे में आ गया उनके उपर देखे पहले किसी और का जैसे हक था उसको इन्होंने power increase करने के बाद उनको वहां से भगा दिया हटा दिया उसके बाद इनकी महाँ पे पावर बन गई माधा वर्मा टू लेड़ दा आम्स अंगेस्ट अनन्द गुत्रिका फू वर रूल्ड ओवर गंटूर तिनाली एन उंगोल प्रबली एंज्वाइ सबोर्टिनेट पोजिशन अंडर दा पलव अफ कांची पुरम अब देखें जो माधा वर्मा टू थे जो माधा वर्मा दिटिये थे उनने अरंद गुत्रिका राजा को हुरा दिया अरंद गुत्रिका के अंदर देखें अरंद गुत्रिका कौन थे पहले तो ये थे जो कांची पुर्व के जो पलव थे ये उनके अंडर काम करते थे और इनके अंडर जो था गुंटूर, तिनाली और अंगोल का एरिया था अब माधावर्मा 2 ने इसके ओपर हमला करके ये जो गुंटूर तिनाली उंगोल का एरिया अपनी कबजे में कर लिया After occupying these areas from अनन्द गोत्रिगा माधावर्मा 2 made अमरपूरा his capital अब देखिए जो अनन्द गोत्रिगा खराने के बाद माधावर्मा 2 ने अपनी जो रायधानी थी अमरपूरा को बनाया अमरपुरा कौन है अमरपुरा कौन सी जगा है आज की अमरावती ठीक है अंदर विदेश में देखे जो विजयवाड़ा के पास जो अमरावती एरिया है वोस टाम उसका नाम था अमरपुरा जो की माधवर्मा टू ने जिसे अपनी कैपिटल बनाया था माधवर्मा टू नेक्स टुर्ण हिज अटेंशन अगेंस दा वैगी किंग्डम विच वा अंडर दा सलंक्यांस अब देखे जो माधवर्मा टू थे उन्होंने जो वैगी किंग्डम है जो सलंक्यांस के अंडर थी उसको अपने कपज में कर दे और व्हा शि HarlemYans को वाँ से वो विश्णुकंडी का अंडर आ गया, आफ्टर इस कॉंकेश्ट, दे कैपिटल माइट है बीन, शिफ्टे टू, बेजवाड़ा, ए मोर सेंटर लोकेशन देट अमरपूरा, आप देखें, इसके बाद, यानके देखें, जब माधावर्मा टू ने, अनन्दु गुद्रे का गोराया, तो अमरपूरा, इनकी विजवाड़ा को, अमरपूरा, इनकी अमरावति को अपनी राइधानी बनाया, लेकिन, अब देखें, जब इन्होंने, सलंक्यान को हराके, गुदावरी वाला एडिया अपनी कबजे में किया, तो इन्होंने अपनी राइधानी फिर से शिफ्ट कर दी, अपनी कैप्टल फिनोनने बेजवाड़ा, इनकी विजवाड़ा को बना दिया, इस एक्टेंसिव, अब देखिए, इसके बाद इन्हें दक्षनापत की उपाधी दी गई, तो कौशना सब्सक्ता पता है कि किसे दक्षनापत की उपाधी दी गई है, तो आंसार आता है विश्णु कुंडी के मादवर्मा 2, इतने लाइएं जीतने के बाद देखिए, तब ही इन्हें दक्षनापत की उपाधी मिली, आफ्टर इस वेरियस कॉंकेस्ट, मादवर्मा परफॉर्म मैनी अश्मेद, राजसुआ और वैदिक सेक्रिफाइज, अब देखिए, सभी जगा जीत हासिल करने के बाद, मादवर्मा ने अश्मेदी यकरवाया, राजसुआ यकरवाया, और कई सारे वैदिक सेक्रिफाइज करवाया, सक्सेसर ओफ मादवर्मा टू, अब देखिए, मादवर्मा टू के जो उत्रादिगारी है, वह कौन है, तो जब इनके बेटे आई, विकमें इंदर वर्मा वन इनकी जो पावर थी वो कम होनी शुरू हो गई अब देखे इनके टाइम पिरिड से लेके इंदर भटारक वर्मा के टाइम पिरिड तक जो इनकी पावर थी वो बहुत जादा कमजोर होनी शुरू हो गई थी उसके बाद तो इंदर भटारग कुड नोट विद्स्टेंड दा होस्टाइल कलिंगा सुबोटें इंदर वर्मा लॉस्ट हर लाइफ इन बैटल अब देखे जब भटारग वर्मा है जो इंदर भटारग वर्मा है तब तक इनकी पावर जो थी वो डिकलाइन पे थी कम थी इनकी पावर तो देखे एक समय ऐसे भी आया जब कलिंगा युद में इंदर वर्मा मारे गए अब देखे विश्णुकूंडी हाथों से गोदावरी वाला एरिया भी चला गया तो नेक्स आते हैं विकमेंदर वर्मा वन विद अक्सेशन ओफ दा विकमेंदर वर्मा टू स्वरी ये है विकमेंदर वर्मा टू विकमेंदर वर्मा टू विद अक्सेशन ओफ विकमेंदर वर्मा टू जब विकमेंदर वर्मा टू आते हैं, उनके टाइम पिरिट से देखिए, जो इनकी शक्तियां थी, जो इनकी पावर थी विश्नु कुंडी की और जदा फिर पहले जैसी हो गई, क्योंकि यह पावर्फुल राजा थे, अब देखें, इसके बाद क्या हुआ कि जब इनके जो फादर थे, विकमेंदर वर्मा टू के जो फादर थे, इनकी मौत हो जाती है, एक युद में कलिंगा के, अब देखें फिर जब विकमेंदर वर्मा टू जब राजा बनते हैं, तो वही कलिंगावार को ये जीत लेते है और अपनी जो पावर है फिर से उसको बना लेते हैं अब देखें फिरोने ने अपनी जो रायधा नहीं है कैपिटल है उसे बेजवडा से लेंड लूरू बनाया आप देखें जो पल्लव जो शासत थे सिमहार वर्मन तो देखें इन्हों ने उसके जो अटाइक था ठीक है जो उसका अटाइक था उसको भी रोका ठीक है फ्रेंट्स तो यहाँ पे आप देखेंगे एक बात यहाँ पे कि जो पल्लवंज के देखें यहाँ पे जो पल्लवंज के उचा सकते जो सिंग वर्मन तीक है वहाँ पे इन्हों ने हमला कर दिया अब देखें इसके बाद क्या हुआ कि क्लिंग का जो एरिया है वहाँ पे देखें विश्नु कुंडी का फिर से कबजा हो गया अब देखें यहाँ पे क्या आता है कि जो विश्नु कुंडी का जो डानेस्टी था जो सामराज्य था उनका और देखें कि उसके बाद जब गुविंदवर्मा का टाइम था बहुत कम था लेकिन उनके बाद जो जनसर्या माधावर्मा फोर आते हैं तब इनकी जो शाही शक्ती है इंपिरल पावर है फिर वो पहले जैसी हो जाती है तो उनमें देखे काफी change देखने को मिलता है हमें काफी cultural चीज़े देखने को मिलती है जब आते हैं जनसरय मादवर्मा 4 अब देखे गुईदमर्मा 2 की बात करते हैं देखे इन्होंने अपनी जो स्थिति दी उस समय की इनका जो time था उसको अच्छा करने के लिए मजबूत करने के लिए इन्होंने वहाँ पे काफी time बिताया इनका जो उसके बाद का जो time आता है देखे उसमें काफी wars है काफी इन्यक्सेशन इसमें आती है या वहाँ पे मैं एन्यक्सेशन कबजा देखने को मिलता है इन्हों पे देखे क्या आता है कि जब ये 37 साल के थे 37 एर के थे तब देखे यहाँ पे इन्होंने जो महराज गुट्षविया जो इसका एरिया था प्रिथवी महराज का इस एरिया को इन्होंने revolt जो था उसको दबा दिया इनकी वो revolt को इन्होंने नहीं होने दिवा अब देखे जो माधावर्मा जो फोर है यानिकी जो माधावर्मा चतुर जो फोर है उन्होंने देखे अपने अंतिम सालों में क्या किया उनके अंतिम टाइम पेरिट में माधावर्मा फोर के अंतिम टाइम में क्या हुआ कि चलुक्य का हमला हो गया यानि कि देखे पावर कहां से शुरू हो के मादावर्मा फोर तक आती है मादावर्मा फोर के टाइम पे क्या हुआ कि इस्टर चलुक्या का हमला होना शुरू हो गया तो जब इस्टर चलुक्या का हमला होना शुरू हो गया तब ही से ये शासन की जो इनका जो राइन था इन उनका शासन था, इनके पावर कमजोर होनी शुरू हो गई, तो इसकी वज़ा से ही यहाँ पे चलुक्य का कबजा होना शुरू हो गया अब देखिए, 616 इसमी में पुलकेशन 2 ने हमला किया और पुलकेशन 2 ने अपने भाई कुपजा विश्नु वर्धन के साथ वैंकी के वो अपने कबजे में कर लिया, जो की पहले विश्नु कुंडी के पास था अब देखे, जब ये मादव रहमा फोर, जब 48, यह की 48 साल के थे, तब देखे, 621 इसमी में इन्होंने चलुक्यों को हटाने के लिए उनके उपर हमला किया, कहां पर हमला किया, गुदावरी वाले एरिया में, लेकिन मादवर्मा फोर वहां पर मारे गए अब देखे, जो मादवर्मा होर के बेटे थे, मंचन भटारग, तो चलुक्यों ने उनको भी हरा दिया, उनको भी वासे भगा दिया, तो इस वज़ा से 624 में विश्नुकुन डाश्टी का अंत हो जाता है अब देखे, यहाँ पर बात करते हैं एक वाड़ टेरेटरी की, देखे, आप देखे, यहाँ पर बात बताता हो, क्या है, अब देखे, इनके पास जो था, काफी शिला लेक थे, इसमें लिख़ा है, यहाँ पर इनके पास पलकी राष्टर, कर्म राष्टर, गुडाई, विश्या यह इनके शिलालेख है यहांकि इनके जो शिलालेख है जिससे हमें इनके शासन परमंद के बारे में administration के बारे में पता चलता है वो शिलालेख कौन से है, inscription कौन से है पलकी राष्टर, कर्म राष्टर और गुड़ाई विश्या जब देखें मादावर्मा 3 मादावर्मा 3 ने क्या किया था अपॉइंट किया था अपनी रॉयल फैमिली को अपने एरिया को देखने के लिए उसके बाद देखिए कि जो राजा था यानकी जो किंग था विश्नु कुंडी के वो ही सुप्रीम कोट थे वो ही नयायको या जस्टिस वो ही करते थे यानकी जो भी फैंसला होता था वो ही करते थे तो ये अपने देखें पनिश्मेंट के लिए जाने जाते थे अब इनके आर्मी देखते थे इनके आर्मी कौन सी थी इनके बास Elephants वाली आर्मी थी Charret से रत वाली रत सेना थी Cavalry यहनकी घोड़ सवार सेना थी और Infantry इनकी पैदल सेना थी So, यहाँ पर देखे इनके बास देखे यह लिखा है नहीं यहाँ पर हस्ती कोसा हस्ती कोसा कौन था देखे वाली जो सेना थी उसको घस्ती कोसा बोलते थे अब टे क्स की बास करते देखे टेक्स इनका जो था देखे इनका जो टेक्स था काफी अच्छे तरीके से था वेल और इसस जो इनका टेक्स था जो अगятно government गाओ यहनकी जो अगराहा विलेश थे उनको tax से छूट मिली थी उनके उपर कोई tax नहीं था तो कौशना सकता पता है कि इनने किसके उपर tax नहीं लगाया था अगर आहा village के उपर tax नहीं लगाया था तो 16, 16 type के इनके coins मिलते हैं विश्णु कुंडी के ठीक है 16 type इनके coin मिलते हैं तो यहां पर बात करते हैं religion के बारे में देखे धरम जो था देखे सबसे पहले बात करते हैं विश्णु कुंडी के जो माधवर्मा द्यूतिये हैं जो माधवर्मा 2 है उससे पहले देखे सबी हिंदूism में राजा माने जाते हैं यानकि माधावर्मा 2 से पहले राजा जो थे वो हिंदू थे लेकिन जब माधावर्मा 2 आए उनके बाद दिखे उन्होंने काफी तरह गियक करवाए इस वज़े से वो ब्रामन वादी जो एक विचार लेके आये थे यानकि माधावर्मा 2 से पहले सभी हिंदू थे लेकिन बा उन्हेंने काफी चीजे लिखी थी अब देखें यहां पे लिखा ना सम फिश्णु कुंडी किंग वर क्रेटर ओथर्शिप अब देखें कहीं जगा पर हमें मिलता है कि जो विकिमेंदर वर्मा जो वन थे उन्हें महा कवी कहा गया है यान कि देखें इनके टाइम पे जो था इन्होंने काफी स्कूल बनवाए लिट्रेचर देखें इन्होंने काफी स्कूल बनाए कई कॉलेज बनाए उनको एक काफी जमीने दान में दिया करते थे और खुद भी जो विकिमेंदर वर्मा जो वन थे वो भी एक महावकवी के रूप में जाने जाते है यानकी खुद एक कवी थे तो इनका जो आड़न आड़ के दिखिए जो इनका आड़न आड़किटेक्चर है वो कैसा था तो देखिए ये सभी इनके बिएंग ग्रेट डिवोर्ट्स ऑफ शिवा दविश्णु कुंडी सीम तो है बीन इसपॉंसिल फॉर कंस्ट्रक्शन नंबर ओफ के टैंपल ओफ डिकेटेट टु डेडिकेटेट टु शिवा आप देखिए शिव के बड़े भगत थे आपको पता है कि ये हिंदू समराजे इनकी इन्हें हिंदू इसम से रिलेटेड थे तो ये शिव को बहुत बड़े भगत कि जलता है कि जो विश्नुकंडी के टायम पे देखे कि इनका काफी कॉंट्रिबुशन था के एंटिंडर बनाने के लिए एंके देखे आपे छे लिखाना केटेंपल तुकेव टेंपल बनाया थे जिसमें शिव की शिव के मंदिर भी थे और कहीं मंदिर थे हिंदू मंद से तो देखे दा बिक फोर स्टोर केव एट उडावली एंड एट केव टेमपल इन भैरव कॉंड़ा इन नेलोर डिस्टिक्ट शो तो देखे लास्ट नम यही बात करते हैं कि जो उडावली में जो चार मंजला इनकी जो फोर स्टोरी जो एक गुफा है और जो नेलोर के पास जो आठ जो एट स्टोरी जो गुफा है वो किस ने बनाई थी वो बनाई थी महिंदर वर्मा वन ने अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक को शेय करना मत भुलिए तो मिलते के लिए